मैं मयंग दिवेदी आज आपको लेक्चर 6 पीजीटी टीजीटी का जो चल रहा है उसको उताने शुरू करने जा रहा हूँ बट उसके पहले आप से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे बचे हुए जो मैं पास पहले अप्लोड कर दिये हैं उनको नहीं देखा है तो गाइस गो एंड वाच आई यह बात करते हैं फिर कॉश्चन नमर वन पर कुश्चन नमर वन हमारा क्या है इस और बाउट यह बाइनोमिल थेरम के कुश्चन है सबस्क्राइब कर लो अगर आपसे हो रहा है तो आप कर लो अधर वाइस आई देखते हैं तो गाइस इस कुश्चन को अप्रोच आप दो तरीके से कर सकते हैं एक अप्रोच जो आप लोग ऑल्मोस्ट 99 प्रसंट लोगों ने कर रहा हुआ बिकॉज यह कुश्चन दिया ही ऐसे ब्रैकेट्स में है कि आपके दिमाग में वही चीज़ क्लिक कर रही होगी जो आपने किया है क्या किया है पास्कल ट्रैंगल किया है आई देखते हैं पहले उसके तो आपने यूज किया होगा यह फॉर्मला एकोल तो एन प्लस ब्लस 8c2 and 8c3 go on till 8c7 तक आपका करंटीनी हुआ आपने इसको सॉल्फ किया आपका आंसर आजाएगा फेर इनफ यह तरीका तो है आपका सही बिलकुल मैं मानता हो बट मैं इससे भी आसान तरीका क्या सकते हो आप वह बताने जा रहा हूं वह क्या तरीका है इस फॉर्मले का यू प्रीशन आपके इकजाम में जरूर आना है तो गाइस उस फॉर्मॉले को अच्छे से देख लीजे समझ लीजे और फिर हम लोग आगे बात करते हैं एंप फॉर्मला यह होता है एंसी जीरो प्लस एंसी 1 प्लस एंसी 2 प्लस एंसी एंड यह जो पूरा होता है यह इकोल होत साम है आप छोड़ देते हो लुक वरी डिफिकल्ट बट है नहीं इसा कुछ ठीक है आपकी जो भी यहां एंड की वैल्यू होती है वह यहां पर आ जाता है सही बात सो इस कुर्शन को अगर मैं आप से बोलू कि आप इस तरह देखो सेवन सी जीरो सेवन सी वन एंड सो ओन 7 C0 7C1 7 C6 सिर्फ 7C7 तो नहीं है न और 7 C7 की वैल्यू होती क्या है लेक्वियतव मैं एक और क्या दिक्क्त है यह होगा टुप्रार्ट 7 वहां पर नहीं गीन है इस click 0 7 C7 कि नहीं ईत्म परते नहीं हाँ था हम पीलिटी सेरी में इलभित हैंगे अगर आप सो यह लिखा है 7c1 7c2 and so on 7c7 अगर यहां पर 7c0 कर दिता है मैं मान लीजिए अपने मंद से so this should be equal to 2k7 होता ना होता पर यह टर्म नहीं है और 7c0 की भी value होती है 1 अब इन दो लोगों को क्या करना है एड करना है टुगी पावर 7 टुगी पावर 7 एड कर दो टुगी पावर 8 minus 1 minus 1 minus 2 so your answer is c ठीक है ना समझ में आ गया आप लोगको आपको समझ में आ गया हो बहुत इजी था मैं यह बिल्कुल नहीं बूल रहा हूं कि पास्कल ट्रेंगल वाला फॉर्मला गारता है वो भी काफी इजी है वो भी इतना ही पड़ता है I guess इसमें sum of coefficient क्या होगा so guys ऐसे questions को कुछ नहीं करते हैं जब भी आपसे पूसा जाएगा sum of coefficient क्या बुचा गया है sum of coefficient जब भी आपसे question में binomial theorem के sum of coefficient पूसा जाएगा आपको जो भी variable उसमें use किया गया है उन सब की जगह पर 1 रग देना है इस question में तो आपको सिर्फ एक variable है एक्स पर ऐसा कोई compression नहीं है कि एक्जाम में एक variable वाला ही आए हो चक्ता एक्जाम में दो वाला जाए तीन वाला जाए आपको उसको बुदर नहीं करना है आपको सिंप्ली एक्स की विल्यू वन रख देनी है अच्छा वन रखोगे तो क्या अंसर आगा है नाइन नाइंट पावर हैंड्रेट राइट नाइंट पावर हैंड्रेट इस यूर आंसर बट ऐसा option है नहीं कभी कभ आप्शन देखा था ऐसे कुछ कुछन था और लेक नाइन की पावर 200 एक ऑप्शन था और येक ऑप्शन था ऐसे सिंपल सिंपल तो बच्चे उसमें ग्रबडी कर देते हैं ठीक है तो घ्यान रखेगा अब नाइन की पावर हैंड्रेट को मैं लिख सेता हूं 3 की पावर 200 आपको पता है सुरी की पावर 2 होता है 9 so your a option is correct guys sum of coefficient करना होता है तो x equal to 1 रखते हैं हाँ एक और concept है जो मैं अपने प्रिविएस वीडियो में आप उनको देख सकते हैं इसको जरूर कर लिजेगा ठीक है आई रिससकते क्वेशन नमर त्री सो क्वेशन नमर त्री अगर आपने मेरा प्रिविएस वीडियो देखा है complex का तो आप इसको देखते ही दिमाग में आपके कुछ आया होगा क्या आई बात करते हैं सो गाइज जब भी आपका जेट स्क्वेर प्लस एक प्लस वन इकोल टू जीरो आता है ठीक है यह एक्वेशन जब भी आती है complex नमर में आपके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ एक चीज आनी चाहिए नहीं आती है तो कि इफ z2 plus z plus 1 equal to 0, then the value of z is only omega and omega square and there are two relations between omega and omega square 1 is 1 plus omega plus omega square is 0 and the other one is omega cube equal to 1 right if omega cube is 1 then any goddamn power of 3 multiple of 3 of omega is also 1 right so यह बार दिमग में आप रखेगा कि omega cube ही 1 नहीं होता omega 6 omega 9 और any power of omega which is multiple of 3 is also equal to 1 right so आप इस question मों देखते हैं आप से कहा गया है इसके जो roots है where z is the complex summer then the value of it ना तो आप z की दो value है एक omega है एक omega square है आपको जो पसंदो like omega पसंद होता है ठीक है कोई भी एक लिए से तो omega अब यहां रखो omega z की जगाँ पर यहां रखो यहां रखो यहां रखो और यहां रखो ठीक है और omega q रख देते हैं आप तो क्या दिक्कत तो नहीं होगी है समझ में आ रहा है वर लिखाता ना वर्ण की यहां पर क्या लिख सकते हो मैं क्यूब अभी omega से काट दो इसको क्या अचेगा omega square और omega plus omega square को क्या होती है माइनस वन और माइनस वन का square करना है क्या आएगा वन क्या आगया वन इसके उलू क्या आ गई वन आ गई ना likewise इसको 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 आप सबको solve कर सकते हो कोई दिक्कत तो नहीं है कर लोगे ना solve करोगे आपका answer आ जाएगा but now I'm going to give you a breaking short trick of this question इस question को करने का concept जुगार number one मैं आपको दे दिया ठीक अब मैं आपको वो शॉट्रिक देने आ रहा हूं जिसको देखकर आप भी amuse हो जाओगे और इस question को देखते ही fraction of second में सिर्फ answer take करोगे और next question चले होगे guys just imagine अभी तो यह सिर्फ 6 तक है तो आपने solve कर लेना है what if this goes to 28 34 78 और any other power because recently what happened मैंने भी exam हुआ था उसमें देखा paper में यह 28 तक आया हुआ था so guys it will take a time यह काफी समय लग जाएगा अगर इसको आप method से solve करोगे यह जुगार से भी solve करोगे तब भी आपको एक मिट से ज़्यादा लग जाएगा so now अब मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हो now I'm going to give you a very small very important trick वो है क्या जो भी terms लिखे होते हैं सबसे last term को देखो यह है इसमें power क्या है 6 है 6 को इससे multiply कर दो आपका answer आगया 6 into 2 कितना होता है 12 so 12 is your answer ठीक है ठीक है ठीक है थोड़ा साइए अंकर्विशन तरीका है but guys I'm all again telling you one thing in examination you just have to choose the appropriate out of four options that's the only objective okay let's proceed next question so what's your question question को रीड करिये समझे अपकार अपने आप से question बहुत simple है कहरा है square root इसका निकालो जो भी x की value होएगी बताओ but your question concern is कि भाई square root कैसे निकाले एक method conceptual academic method क्या होता है कि आप इसको square कर दीजे both side solve करिये real part को real से compare करिये imaginary part को imaginary से compare करिये then you make another equation then you find x and y by using simultaneous equation but it will take a long two three minutes now I'm going to give you a very important trick for this guys आपको करना क्या होता है मैं बता हूँ मान लीजे आपको इसका निकालना है square root ठीक है तो i के साथ जो number लिखा है सबसे पहले उसको आप two से divide करो two से divide कितना आ गया 12 अब आपको 12 को ऐसे दो factor में break करना है जिनको multiply करके 12 आ रहा हो और उनके square को minus करने पर यह आ रहा हो तो वो दो number कौन से होंगे 3 और 4 ठीक है न बाई अब 4 का square 16 3 का square 9 इनका difference 7 होता है अब बहुत ध्यान से सुनिएगा यह बहुत important बात है अगर यह negative आ रहा है तो smaller one आगे रहेगा और bigger one पीछे रहेगा ठीक है पर अगर यह positive होता तो इसका answer क्या होता 4 plus 3i तो आपके question में negative है इसलिए यह answer हो जाएगा अगर यह positive होता तो यह answer हो जाता ठीक नवर्ट so this is your required answer so according to options कौन सो option सबसे हो रहा है C ठीक है I hope आपको यह दोनों question बहुत अच्छे समझ में आ गया होंगे so let's discuss question no.5 and question no.6 question no.5 is based on limit and question no.6 is also based on limit and question no.6 is also based on limit and question no.6 is also based on limit so question no.5 आपका है limit का एक अच्छाना question है बहुत important time question है आप लोगों ने काफी लोगने बद्ग्याफिरस से वीडियो बलाईगे इसलिए मैंने इंटर प्रॉश्स को किया है यह बहुत सारे exam सब्रें वेल्ट्पर टाइम से हुआ है जाहे आप NDA का exam पो हो previous previous PGT का हो PGT का हो NPS का हो even DSP पे भी आचुका है यह question सो एक काफी important type of question है सो इसको अच्छे समझ देजिए तो guys इस question मैं देखती है अगर आप उन्हें पुरा सा पढ़ाई की होगी कभी है जो आपने की होगी सो आपको कुछ सम्हें आगा रहोगा कि यह इस formula direction है ठीक है एक गूर GX क्ये पढ़ा होगा क्योंकि बिल्कुल सही है मैं इसमें बिल्कुल यह दि गोलना हूँ कि गलत है पुश्यक्त नहीं है आप इसको रखोगे इसको रखोगे आपका असरना जाए रही होगा यहाँ जिस platform में आप आप ही बोगे इस वीडियो को क्यों देख रही है क्या यह बिल्जाने के नहीं यह भुख में लिखा हुआ है बिटा competition देने जा रहे हो competition में हार second की value है so अगर इस question को इमान्तारी से बताओ आज तक तुमने कैसे बढ़ाया ऐसे बढ़ाये ना और इस question से कहते है तुम्हें भी पता है मान्तारी से कि कम से कम एक नट चला जाएगा जलाएगा बहुत अचीज पर ती सिंद जाएगा जाएगा नहीं जाएगा Agree करते हो आप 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 इस question को मैं आप आपको ऐसा जुगाडा अपना देवाला हूं जो जुगाडा दोना हूं में ड्रेक नहीं मुलना हूं क्यों? कि वो जुगाड निकला concept से कुछ तुम्हें दो से तक ऐसा वैसा नहीं है बद फिर वही बात है जवी कि जवी से करना है आपको क्या करना है आपको इतना है कि लिख दिया जो निख लो ऐसी –3 screw –1 को basically ईस में से इस नम्मर्य को –3 क्या करणियोше किसे इस नम्मर्य को –3 क्मार्य प्यत्व माइस लितना हो गया –5 आप न हर्ज़र आघया गालिया पना है कि इस अने जो student's description को देख रहे हो तो इस तरह ऐसे कैसे हो गया तो guys, फिल्म में पिटा एक ही वाद आपको बोलूगा कि ऐसे हैं तो गार वाद से करते हैं अस्टेक्शन लेते हैं, फिर पार करते हैं ठीक है, आप तो अगर यह वाद मतनी कुछ करना है मैं अगर नहीं कर रहा हूँ, और मैं यह भी बोल रहा हूँ तो इस बहुत तो यही बोल रहा हूँ बट वो तीन स्टेप में देख क्यो करना एक्जाम एक्जाम इस आपको जल्दी जल्दी कुछन करना ठीक है, वो भी सही तरीके से कि आज़र आजागगा अब आप एस मर्शन में तो इस मर्शन को आएक एस आप लोगोंने ट्राइक किया होगा और आपको कि बन में अरा होगा माईस 4, माईस 2 तो आज से ले, ठीक ही बागा, माईस 6 यही आरा है गलत है, बिल्कुल गलत है मैंने आपसे क्या कहा था इसके बीक्षे कोई नपर नि होना चाहिए यहां पे कोई नमर नि होना चाहिए यहां कोई नमर है? नहीं है ठीक? पर यहां पर 3 है हैना माईस 4, 4, 4, 3 4, 4, 4, 5, 5, 6 यहां तो आपको आपको अपन से है कता motern केता that अब आगे रो पॉल 3 है यहां में पॉल 3 करको इतना आगा अशर है एक इमावर माइनस 2 ठीक है यह आपका रिखवाड़ अशर है अब एक बाद और अब अब यही में आपको इच्छी होताने बालों बहुत इपॉर्टन है अगे समझना सपोज यह सब्सक्राइब क्या कि एक काम को कि आप स्प्रिशोट लेगा इसको कि आप इसमें कुछ जिजस करने वाल है और आप यह अच्छे समझना बहुत इपॉर्टन है यह समझना आपको आपको बहुत बहुत आपक है सिंगेंट है, जो तक खतम हो झाएगी, खिक है अगल बाग इसलीज ळी आपको ओके, 3 आपको मांच den तर्व फरी की आपको. अब तक चुर्टन होगो क somos समझना बहुत आपको आपको कहने का हैieurs हमाह समूझ लहों नहीं सा आज है 5x-7 5x-2 और x-1 by 6 उसमी तरह बिए ऐसा है और यहां पर लिमिट x तो इंफिल्टी ठीक है? अभी क्या करना है? e लिखा minus 7 अब यहां तो क्या होगा? plus 2 बाइब minus 2 होगा? अब आप एक plus का तो minus क्या तो रियाब कर देगा? plus की minus? plus 2 ठीक है? 2 कितना होगा? minus 5 एक बाब मानस 5 यहांसर है? नहीं है V6P तो है? ठीक यहांसर है? नहीं है क्योंकि 5P तो है? यहांसर है गाइस, trust me इस मेज़ट से चल्दी आप एक्जब कोई मिलन लगा के नहीं कर सकते हो अग्लेस परेंटिल आपको आजब कराओ ठीक है? आए हो, आपको यह समझ में आगिया होगा एक वार साभी आप फेवर करिएगा इस तरह के कुशन आप जो भी आपनी बूप रहे अडी फर्मस एपटनर हो श्रीड़शन परेंटिल के आपको मतब्लेशन के आपको यह चाहिए अगर विदो के का अच्छी होती है अगर कोई कोई को लिए लिए भूप पर वह आपको कुश्टन साथ लिखेंग हो सारे लगा दाए पार आपको अपको अनुक्षर रिटब हो जाएगा हाँ अच्छा आप अच्छा काम करता है, इसे मैं और लूटीवेट हूं और अच्छी वीडियो बनाने की मन करता है आप लाइक और कमेंट करें इसमें पैसा नहीं बड़ा है और अगर फूरी भी टाउं करता है तो बिल्दाव साथ कुछी है, मुझे कोई निक करने है अब ही तो आपका फ्रेस्बूक पेज़ की है, मैं शुकर्स है, वहाँ भी दे सकते हैं, और ही चीज़े हैं आप इस्टोल करिए आप मैं आपके मैंस की जर्टी बनाना असान मेरा काम है, पर स्टुटी फॉलो करना आपका काम है ठीक है, थाइक यू सुमस